अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी tandoori momo बनाने की रेसिपी। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। Tandoori momo बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, उसमें मैं ऐड करूँगी टू टेबलस्पून के करीब regular cooking oil. Cooking oil add करने के बाद अब हम इसमें चिकन का कीमा ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम चिकन का कीमा ऐड किया है। आप चिकन को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर ले और फिर आप इसे मिक्सी में ब्लेंड कर ले। इस तरह से आप चिकन का कीमा आसानी से बना पाएंगे। अब हम इस चिकन के कीमा को 10 मिनट तक हाई फ्लेम पे भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। आप इसे चम्मच की मदद से इस तरह से तोड़ते रहें, वरना ये आपस में एक साथ चिपक जाते हैं। 10 मिनट तक आपको हाई फ्लेम पे इसे अच्छे से भून लेना है। ये देखिए 10 मिनट तक मैंने इस चिकन को अच्छे से भून लिया था हाई फ्लेम पे। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम पे कर लेंगे और इसमें दो कप कटा हुआ बंद गोभी ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने 600 ग्राम के करीब कटा हुआ बंद गोभी ऐड किया है। बंद गोभी को ऐड करने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। आप इस सब प्रोसेस को मीडियम फ्लेम पे ही कुक करें। बंद गोभी ऐड करने के बाद आप इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से चला लें। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज मैंने यहाँ पे 100 ग्राम के करीब लिया है, मतलब वन फोर्थ कप। प्याज को भी ऐड कर ले और अच्छे से मिक्स कर ले। अब आप गैस का फ्लेम स्लो पे रखें। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसालों में मैं ऐड करूँगी हाफ टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून काले मिर्च पाउडर। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा या घटा भी सकते हैं। इन दोनों मसालों को ऐड करने के बाद आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। जब चिकन में अच्छे से मसाले मिक्स हो जाएं तब हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैं हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ और हाफ टेबल स्पून हम यहाँ पे ऐड करेंगे तंदूरी मसाला। इन सब मसालों को भी आप चिकन में अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे one tablespoon soya sauce. Soya sauce add करने के बाद आप इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद अब हम इसे ढक करके सात से आठ मिनट के लिए कुक करेंगे। आप गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो पे रखें और इसे सात से आठ मिनट तक कुक कर लें। ये देखिए सात से आठ मिनट हो चुके हैं और जो हमारा चिकन है वो बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुका है। अब आप इसे एक अलग बर्तन में निकाल लें और इसे ठंडा कर लें। हमारी मोमो की स्टफिंग बन के तैयार है।
अगर आपको लगे कि इस स्टेज पे थोड़ा इसमें पानी है तो आप इसका फ्लेम हाई कर लें और इसका पानी भी सुखा लें। ये देखिए मैंने यहाँ पे एक अलग बर्तन में स्टफिंग को निकाल लिया है। अब हम मोमो का डो बनाएंगे। डो बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल में लिया है मैदा। मैदा मैंने यहाँ पे वन एंड हाफ कप लिया है। 400 ग्राम के करीब मैंने यहाँ पे प्लेन मैदा लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच नमक और दो चम्मच रेगुलर ऑयल। ऑयल ऐड करने के बाद आप इसे अच्छे से हाथों की मदद से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद आप इसमें नॉर्मल पानी ऐड करके एक डो तैयार कर लें। अब हम इसमें नॉर्मल पानी ऐड करके एक डो तैयार कर लेंगे। डो कुछ इस तरह का दिखेगा। अब हम इसके ऊपर हाफ टेबल स्पून के करीब ऑयल ऐड करेंगे और ऑयल को अच्छे से फैला लेंगे इस तरह से। अब हम इसे ढक के साइड में रख देंगे आधा घंटे के लिए। उसके बाद हम इसके momos बनाएंगे। हाफ एन आवर हो चुका है। अब हम इस आटे से छोटी-छोटी पेड़े बना लेंगे। इस तरह से आप छोटे से पेड़े बना लें। मैंने यहाँ पे पूड़ियों के साइज़ के पेड़े बनाए हैं। अब हम इसमें सूखा मैदा लगा लेंगे और इसे बेल लेंगे। आपको इसे पतला बेलना है, बिल्कुल इस तरह से। अब आप किसी भी एक कटोरी की मदद से इसे इस तरह से कट कर लें ताकि जो हमारे momos है वो एक शेप के बने। इसका एक्सेस आटा आप निकाल लें। अब हम इसे थोड़ा सा एक बार और बेल लेंगे ताकि जो इसके कॉर्नर से वो थोड़े पतले हो जाए। बेलने के बाद अब हम इसमें स्टफिंग ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इस इसके सेंटर पे स्टफिंग को रखेंगे। उसके बाद हम इसे फोल्ड करेंगे। आप एक के ऊपर एक इस तरह से फोल्ड लगाते जाएं। आप किसी भी शेप का बना सकते हैं। मैं राउंड शेप का बना रही हूँ। ये देखिए, एक के ऊपर एक आपको इस तरह से फोल्ड लगाते जाना है और इसे बनाते जाना है। इस प्रोसेस को रिपीट करके आप इसके चारों ओर इस तरह से फोल्ड लगा लें। जब ये फोल्ड अच्छे से सब तरफ हो जाए तो आप बीच के हिस्से को इस तरह से हाथों में लें और स्टफिंग को अंदर प्रेस कर लें। फिर आप इसके बीच के हिस्से को इस तरह से जॉइंट कर लें और इसे सील कर दें। इस तरह से मैंने सारे momos को बना लिया है। अब हम इस momos को हल्का सा फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया है। ऑयल जब हल्का गर्म हो जाएगा तब हम एक एक करके इसमें momos ऐड कर देंगे।
आपको इसे स्लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है, हमें इसे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा फ्राई करना है। जब ये एक साइड से अच्छे से फ्राई हो जाए तब हम इसे पलट लेंगे और इसे दूसरे साइड से थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसे ज़्यादा फ्राई नहीं किया है, हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा गोल्डन कलर आने से आपको इसे पलट लेना है और इसे दूसरे साइड से भी एक या हाफ मिनट्स के लिए आपको कुक करना है। ये देखिए ये कुक हो चुकी है, अब हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ पे मैंने इसी प्रोसेस को रिपीट करके सारे momos को कुक कर लिए थे। ये देखिए मैंने इसे ज़्यादा कुक नहीं किया है। अब हम एक बैटर बनाएंगे। बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बॉल लिया है, इसमें मैं ऐड कर दूंगी दही। दही मैं यहाँ पे ऐड करूँगी टू टेबल स्पून के करीब। टू टेबल स्पून दही ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून क्रीम। अगर आपके पास अमूल का क्रीम ना हो तो आप इसमें दूध की ऊपर की जो मलाई होती है वो भी ऐड कर सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब दही और मलाई अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसमें थोड़े मसाले ऐड करेंगे। मसालों में हम ऐड करेंगे सबसे पहले आधा चम्मच के करीब तंदूरी मसाला। अब हम इसमें ऐड करेंगे red food colour चुटकी भर और एक चौथाई चम्मच नमक। इन सब मसालों को ऐड करने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए ये बैटर बन के तैयार है। अब हम इसमें एक एक करके अपने momos को ऐड कर देंगे। momos को ऐड करने के बाद आप हाथों की मदद से इसे अच्छे से momos में मिक्स कर लें ताकि momos में अच्छे से बैटर लग जाए। हाथों की मदद से इस तरह से जब momos में अच्छे से बैटर लग जाएंगे, आप एक एक momos में अच्छे से बैटर को लगा लें। अब हम इसमें धुआं देंगे। धुआं देने के लिए मैंने यहाँ पे सेंटर में एक जगह बना लिया है। अब हम इसमें एक कटोरी में रख देंगे कोयले को। यहाँ पे मैंने कोयले को अच्छे से गर्म कर दिया था। अब हम इसमें वन टेबलस्पून घी ऐड कर देंगे और इसे ढक देंगे। आप इसे 20 मिनट तक इसी तरह से ढक के रखें ताकि जो स्मोकी फ्लेवर है वो momos में अच्छे से आ जाए। ये देखिए 20 मिनट हो चुके हैं। अब हम इस कटोरी को निकाल लेंगे। कटोरी को निकालने के बाद अब हम इस momos को गैस में अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पे मैंने एक इस तरह से एक चम्मच ले लिया है। अगर आपके पास ऐसा जाली वाले चम्मच ना हो तो आप इसमें स्टैंड रख लें और एक एक करके अपने momos को इसके ऊपर रख लें। अब आपको इसे स्लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेना है। आप चिमटे की मदद से इसे बराबर से घुमाते रहे, वरना ये जल भी सकते हैं। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है tandoori momo का।
इसी प्रोसेस को रिपीट करके आप सारे momos को अच्छे से भून लें। ये देखिए यहाँ पे momos मैंने यहाँ पे अच्छे से भून लिए हैं। अब मैं इन momos को निकाल लूँगी और इसकी प्लेटिंग करूँगी। मैंने यहाँ पे इसे momos की चटनी के साथ सर्व की है। अगर आपको इस चटनी का रेसिपी चाहिए तो आप वीडियोस के एंड में मैं इसकी लिंक ऐड कर दूँगी, आप वहाँ से उस रेसिपी को देख सकते हैं। एक एक करके आप इस momos को रख लें। मैं इसके साथ थोड़े से कटे हुए प्याज भी सर्व कर रही हूँ। अब हम इसे अमूल क्रीम के साथ सर्व करेंगे। अगर आपके पास क्रीम ना हो तो आप मलाई गार्निश के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपको मलाई को अच्छे से फेंट लेना है, फिर आप इसे momos के ऊपर डाल के सर्व कर सकते हैं। ये momos बहुत ही टेस्टी बनते हैं और अंदर तक बिल्कुल कुक हो जाते हैं। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. khuda Hafiz.